हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल kitabkegyan में। तो आज हम NCERT math class 9 का चैप्टर 1 सॉल्व करेंगे, जिसमें हम लोग एक्सरसाइज 1.6 के question को सॉल्व करेंगे। और इस एक्सरसाइज में हमने हर एक question को कवर किया है, तो प्लीज वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये है एक्सरसाइज 1.6 का question नंबर फर्स्ट। question दिया हुआ फाइंड, और हमें फाइंड करना है 64 टू पावर 1/2, 32 पावर 1/5 और 125 टू पावर 1/3। तो देखिए इसको कैसे करना है। यहाँ पर जो बेस में नंबर दिया हुआ है 64, 32 और 125, हम सबका बारी बारी से प्राइम फैक्टर निकाल लेंगे। तो 64 का प्राइम फैक्टर यहाँ पर हो गया 2 इंटू 32, क्या आया 64 आ गया। 2 into 16 32, 2 into 8, 2 into 4, 2 into 2, 1 into 2। तो क्या आ गया हमारा 2 into 2 into 2 into 2 into 2 into 2। कितने बार 2 है? 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6। अब हम निकालेंगे 32 का। तो इसमें देखिए 32 यहाँ पर लिखा हुआ है, तो इसका आपका आएगा यहाँ से यहाँ तक का आएगा, मतलब यहाँ से कवर करेगा यहाँ तक का। तो इसमें आ जाएगा आपका 32 का 2 into 2 into 2 into 2 into 2। Same तरीके से हम करेंगे यहाँ पर 125 का, तो ये आएगा आपका 5 इंटू 5 इंटू 5, ये आएगा। अब देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है पावर 1/2। question में क्या लिखा हुआ है? पावर 1/2। यहाँ पर पावर 1/5 और यहाँ पर पावर 1/3। तो पावर में जो दिया हुआ है आपको डिनोमिनेटर, यहाँ पर डिनोमिनेटर क्या है 2 है, यहाँ पर डिनोमिनेटर क्या है 5 है, और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है 3 है डिनोमिनेटर में। तो इतने का आपको पेयर बनाना है। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ 2, तो आपको 2 2 का पेयर बनाना है। यहाँ पर एक पेयर, दो पेयर और तीन पेयर। कितने का पेयर है? 2 2 का पेयर है। ऐसे यहाँ पर दिया हुआ 5 5 दिया हुआ है, तो आपको 1 2 3 4 5, 5 का पेयर। यहाँ दिया हुआ 3, तो बनाएंगे आप 1 2 3, 3 का पेयर। तो जितने का पेयर बना है आप सबको कर देंगे मल्टीप्लाई। तो यहाँ पर 2, ये पहले पेयर का हो गया, ये दूसरे पेयर का 2 और ये तीसरे पेयर का 2, क्या हो गया आपका 8 हो गया। तो पहले का आंसर क्या हो गया? पहले का आंसर आपका 8 हो गया। ऐसे दूसरे में आपका 1 2 3 4 5, बस एक ही पेयर है और कोई पेयर है नहीं, तो बस इसको लिखेंगे हम 2, डायरेक्ट 2 लिख देंगे और ये इसका आंसर हो जाएगा। इसमें भी आपका बस एक ही पेयर बन रहा है, तो इसका आंसर क्या हो गया 5, और यही आंसर है। सेकंड question में दिया फाइंड करना है आपको 9 to power 3/2, 32 power 2/5, 16 to power 3/4 and 125 to power -1/3। देखिए क्या करना है इसको, जैसे हम करेंगे पहला वाला question, आपको जो भी बेस दिया हुआ है, बेस क्या है 9 है, टू पावर 3/2 है, तो बेस को आपको ब्रेक करना है। तो देखिए यहाँ पर हो जाएगा आपका 3 into 3 to power 3/2 हो जाएगा। तो आप 3 इंटू 3 को लिख सकते हैं 3 टू पावर 2, और यहाँ पर हो गया 3/2। फिर आप क्या करिए, पावर को ले जाइए बाहर, 3 टू पावर ये 2 इंटू 3/2, इस 2 से ये 2 कटा, ये हो गया आपका 3 का क्यूब, यहाँ से आ गया आपका 3 इंटू 3 इंटू 3, तो आपका आंसर हो गया 27। ये क्या है, आंसर है। question नंबर सेकंड करेंगे हम लोग। तो यहाँ पर दिया हुआ 32 पावर 2 5, 32 पावर 2/5 है। तो यहाँ पर हो गया आपका 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2, ये क्या हो गया आपका 32 हो गया, टू पावर 2/5। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं 2 टू पावर 5 लिख सकते हैं, क्योंकि क्या है 1 2 3 4 5 बार है, 2 टू पावर 5 हो गया और पावर 2/5, तो ये पावर बाहर हो जाएगा 5 इंटू 2/5, 5 से 5 कटा, क्या हो गया 2 टू पावर 2, ये हो गया 4, यही आपका आंसर हो गया। चलिए question नंबर 3 करेंगे हम लोग। question नंबर 3 दिया है, सॉरी 4 लिख गया है, ये question नंबर 3 है। तो 3 है आपका 16 टू पावर 3/4, तो ये हो जाएगा आपका 16 है, तो 2 into 2 into 2 into 2 to power 3/4, ये हो गया आपका 2 टू पावर 4 3/4, तो ये पावर बाहर हो गया 4 इंटू 3/4, 4 से 4 कटा, 2 का क्यूब, ये क्या हो गया आपका 8 हो गया। यही आपका आंसर है। ये कैसा आया है, 2 इंटू 2 इंटू 2, ठीक है, 8 आ गया। ऐसे question नंबर 4 होगा, ये question नंबर 3 है, ये question नंबर 4 है। तो 125 लिखा है, तो 125 टू पावर -1/3 है, ये हो गया आपका 5 into 5 into 5 to power -1/3, 5 का क्यूब पावर -1/3 हो जाएगा ये। तो ये हो गया आपका 5 टू पावर 3 इंटू -1/3, 3 से 3 कटा, 5 का इन्वर्स हो गया, मतलब 1/5, ये आपका आंसर हो गया। देखिए यहाँ पर हमने 3 into 3, 2 into 2 into 2 into 2, 2 into 2 into 2 into 2, 5 into 5 into 5, ये हमने डायरेक्ट किया है। ये कैसे आया है जानते होंगे आप, इसको हम लोग किए हैं प्राइम फैक्टर। जैसे 9 है तो 9 का हम लोग करेंगे तो प्राइम फैक्टर, तो 3 3 1 जा 3, तो ऐसे समय आपको करना है, प्राइम फैक्टर करना है तो आपका ये आएगा। हमने यहाँ पर डायरेक्ट कर दिया है। चलिए स्टार्ट करते हैं question नंबर थर्ड। तो question नंबर थर्ड में भी आपको फाइंड करना है। फर्स्ट question है 2 टू पावर 2/3 इंटू है, डॉट को बोलते हैं इंटू, यहाँ डिवाइड है, यहाँ डिवाइड है, यहाँ भी डॉट है, डॉट को बोलते हैं इंटू। तो यहाँ पर दिया हुआ है 2 टू पावर 2/3 इंटू 2 टू पावर 1/5। देखिए जब भी आपको ऐसा question देगा जिसमें जो बेस है, जैसे यहाँ पर 2 क्या है, ये भी 2 है, ये भी 2 है, ये दोनों बेस हैं। तो जब बेस सेम हो आपको क्या करना है, तो बेस को आपको एक बार लिखना है और बेस को ब्रैकेट में करके जो भी पावर है उनको प्लस करना है। तो यहाँ पर पावर क्या है 2/3 है और यहाँ पर पावर है 1/5, इनको प्लस कर लेना है। देखिए जब इनटू होगा होगा तो हम लोग पावर को प्लस करेंगे और जब डिवाइड होगा तो हम लोग पावर को माइनस करेंगे। तो यहाँ पर इंटू हो रहा है बीच में, तो हम लोग पावर को प्लस कर लेंगे। तो ये हो जाएगा आपका 2 टू पावर 2/3 और प्लस 1/5 करेंगे तो ये होगा आपका 2/3 प्लस 1/5, 5 3 जा 15, एलसीएम हो गया, 3 5 जा 15, 5 2 जा 10 प्लस 5 3 जा 3 1 जा 3, ये हो गया आपका 10 3 13, 13 टू पावर 15। तो यहाँ पर क्या हो गया 13 टू पावर 15 हो गया। अब यही आपका आंसर हो गया। question नंबर सेकंड है आपका 1/3 का क्यूब टू पावर 7 है, ये पावर है, यहाँ पर रहेगा पावर 7, पावर 7 है। तो देखिए यहाँ पे ये नीचे है, डिनोमिनेटर में है, जब ये ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा 3 टू पावर -3 हो जाएगा। क्या हो जाएगा 3 टू पावर -3 हो जाएगा। यहाँ पर क्या है 3 क्या है पावर में है, पॉजिटिव में है, तो जब ऊपर जाएगा तो ये निगेटिव हो जाएगा, तो हो गया 3 टू पावर -3 और ये हो गया पावर 7। अब क्या होगा जब ब्रैकेट खुलेगा तो 3 टू पावर -3 इंटू 7 हो जाएगा और ये हो जाएगा 3 टू पावर -21। तो ये क्या हो गया इसका आंसर हो गया। चलिए question नंबर थर्ड करेंगे। यहाँ पर दिया हुआ 11 टू पावर 1/2 बाई 11 टू पावर 1/4। देखिए बेस में नंबर सेम है, यहाँ भी 11 यहाँ भी 11 है। तो हमने आपको बताया है कि अगर आपका डिवाइड हो रहा हो बेस तो उसका पावर क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा। तो यहाँ पर भी बेस सेम है, तो जब बेस सेम होगा तो क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा। तो हम लिखेंगे 11 टू पावर, ऊपर क्या लिखा हुआ है 1/2, 1/2, नीचे क्या है 1/4 है, तो हो जाएगा माइनस 1/4। तो ये हो गया आपका 11 टू पावर 1/2 माइनस 1/4, क्या होगा 1/2 माइनस 1/4, ये हो गया 4 एलसीएम, 2 2 जा 4, 4 1 जा 4, हो गया 1/4। यहाँ पर हो जाएगा आपका 1/4 और ये आपका आंसर हो गया। question नंबर 4 करेंगे हम लोग। तो दिया हुआ है 7 टू पावर 1/2 इंटू 8 टू पावर 1/2। अब देखिए यहाँ पर बेस अलग है, यहाँ पर 7 यहाँ पर 8 है, बेस क्या क्या है 7 है और 8 है, तो दोनों बेस क्या क्या है अलग अलग है। और यहाँ पर पावर सेम है, यहाँ भी 1/2 है यहाँ भी 1/2 है। तो जब पावर सेम रहे और बेस अलग रहे हम लोग क्या करेंगे, देखिए क्या करते हैं, तो हम लोग क्या करेंगे बेस को इंटू कर लेंगे, बेस को इंटू कर लेंगे और जो पावर लिखा हुआ है हम लोग उसको एक बार लिख देंगे। तो ये हो गया आपका 7 8 56 टू पावर 1/2 और ये क्या हो गया आपका आंसर हो गया। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और वीडियो कैसा बना है कैसा लगा आपको कमेंट करिए और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, बेल आइकन प्रेस करिए ताकि आपको हमारा हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ ऐसे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। और हाँ, आप हमें फेसबुक और टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं।